देखो, सबसे पहले वाच्य में राम शब्द रूप है ना, आपको याद होने चाहिए, पहले बता रखा था मैंने। इसको अपन ने क्या किया, जिसने वाच्य नहीं समझा बैठ से वो खास तौर पे समझना। अपन ने क्या किया, वाच्य को तीन स्टेप में बांट दिया है ना, जिसमें अपन ने अलग अलग स्टेप रखी है। जैसे सबसे पहले क्या करना है कि कोई टॉपिक ऐसा नहीं है कि वाच्य, आपको तो सिर्फ सेंटेंस दिए हुए होंगे है ना, और आपको उस सेंटेंस को सिर्फ परिवर्तन करना है। इसीलिए अपन वाच्य अलग है और वाच्य परिवर्तन अलग है, है ना। वाच्य तो किसको कहते हैं कि भाई किसी भी वाक्य को कहने का या फिर बोलने का जो तरीका होता है, जो ढंग होता है, वो वाच्य कहलाता है। आप लोगों ने हिंदी में भी पढ़ा है, है ना, हिंदी में भी वाच्य परिवर्तन में जैसे मैंने सेंटेंस बोला राम खाना खाता है, <coughs> अपन से कहा कि इसको परिवर्तन वाच्य परिवर्तन करके बताओ, तो वाच्य परिवर्तन किया तो ये सेंटेंस हो गया राम के द्वारा खाना। ये वाच्य परिवर्तन यानी कहने का जो मीन था, जो मतलब था, वो एक है, राम खाना खाता है और राम के द्वारा खाना खाया जाता है, बस कहने का जो तरीका हुआ वो थोड़ा चेंज हो गया, और इसी को वाच्य कहते हैं। संस्कृत में भी ऐसा ही है, संस्कृत में भी आप लोगों को वाच्य का परिवर्तन इसी प्रकार करना पड़ेगा, है ना। बस इतना ध्यान रखना है कि संस्कृत के अंदर वाच्य जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। देखो देखो, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। ध्यान से समझना इसको। ये तीन प्रकार के वाच्य हैं, ठीक है। आपको सेंटेंस दिए हुए होंगे, आपको उसको चेंज करना है, ठीक है। <coughs> सबसे पहले क्या करना पड़ेगा हमको कि हमको जो एग्जाम में सेंटेंस दिए हुए होंगे आपको उसको चेंज करना है, है ना, परिवर्तन करना है। लेकिन सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि हमको उसको परिवर्तन किसमें और कैसे करना है। तो आपको ये करना होगा कि आपको जो सेंटेंस दे रखा है, है ना, उस सेंटेंस को आपको सबसे पहले पहचानना पड़ेगा कि वो सेंटेंस कर्तृवाच्य का है, कर्मवाच्य का है या फिर भाववाच्य का है। यदि आप लोगों ने कोई सेंटेंस दे रखा है और आप उसको पहचान गए, है ना, जैसे आप उसको पहचान गए कि यार सर ये जो सेंटेंस, मैं अभी पहचान बता दूंगा इसकी कि सर ये तो सेंटेंस जो है वो कर्तृवाच्य का है, यानी कर्तृवाच्य का है, तो आप उसको चेंज कर दोगे कर्मवाच्य में। और अगर दे रखा है सेंटेंस जो आपके सामने दे रखा है वो सेंटेंस यदि कर्मवाच्य का है तो आप उसको चेंज कर दोगे कर्तृवाच्य में। और जो भाववाच्य का सेंटेंस है, अगर आपको कोई सेंटेंस दे रखा है और सेंटेंस भाववाच्य का है तो भी आपको चेंज करना पड़ेगा उसको ठीक है, यानी कर्तृवाच्य का सेंटेंस कर्मवाच्य में चेंज हो जाएगा, कर्मवाच्य का कर्तृवाच्य में, और जो भाववाच्य का है वो भी कर्तृवाच्य में चेंज हो जाएगा। ठीक है, लेकिन अब भी बात ये आती है कि सर हम लोग जो सेंटेंस चेंज आपने बता दिया कि भी कर्तृवाच्य का कर्म में, कर्म का कर्तृ में और भाव का भी कर्तृ में हो जाएगा, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि हम लोग सेंटेंस को पहचानेंगे कैसे कि यार कोई सेंटेंस दे रखा है वो कर्तृ, कर्म और भाव तीनों में से किसका है। तो उसके लिए आपको ये करना पड़ेगा कि अगर आपको कोई सेंटेंस दे रखा है और वो अगर कर्तृवाच्य का है तो वहां पर पता है क्या होगा, वहां पर जो कर्ता होगा, भी सेंटेंस कोई भी सेंटेंस हो, चाहे हिंदी का हो चाहे सेंटेंस संस्कृत का हो, वहां पर सिर्फ ये रहता है वाक्य में क्या होता है, एक कर्ता, एक कर्म और एक क्रिया, है ना, ये तीनों मिलते हैं और सेंटेंस बन जाता है। उसी प्रकार कर्तृवाच्य में भी अगर कोई सेंटेंस कर्तृवाच्य का है तो वहां पर जो कर्ता होगा वो कर्ता होगा प्रथमा विभक्ति का। प्रथमा विभक्ति से मतलब रामा, रामो और रामा, राम की प्रथमा विभक्ति यही है, तो बस, है ना। कर्तृवाच्य के अंदर जो कर्ता होता है <coughs> वो कर्ता हमेशा होता है प्रथमा विभक्ति का। <coughs> कर्तृवाच्य के सेंटेंस के अंदर जो कर्म होता है वो कर्म हमेशा होता है द्वितीय विभक्ति का, और जो क्रियाएं होती है, है ना, कर्तृवाच्य के अंदर जो क्रियाएं होगी वो क्रिया हमेशा होगी परस्मै पद की क्रियाएं होगी। ठीक है, परस्मै पद और आत्मनेपद मैं बता देता हूँ आगे। चलो, है ना, पहचान अभी मैं बताऊंगा कैसे करनी है, फिलहाल इसके नियम ही लिख रहा हूँ यहाँ। चलो, है ना, अब आ गया अपन कर्मवाच्य में। कर्मवाच्य के सेंटेंस की पहचान ही होती है कि कर्मवाच्य को हम लोग ऐसे पहचानेंगे, कर्मवाच्य का अगर कोई सेंटेंस दे रखा है तो उस सेंटेंस का जो कर्ता होगा वो कर्ता हमेशा होगा तृतीय विभक्ति में। क्लियर? कर्म जो होगा वो कर्म वहां पर होगा प्रथमा विभक्ति में, और जो क्रियाएं होगी वो क्रियाएं होगी वहां पर आत्मनेपद की। ठीक है, राम की प्रथमा विभक्ति समझ गए, राम है रामो रामा, ये। फिर द्वितीय विभक्ति रामम, रामौ और रामान, और राम की तृतीय विभक्ति रामेण, रामाभ्याम और रामई। ठीक है, अब देखो लास्ट अपन आ गए भाववाच्य में, है ना। भाववाच्य में हमको क्या करना है, भाववाच्य को हम कैसे पहचानेंगे, भाववाच्य को पहचानने का सबसे सिंपल तरीका ये होगा कि वहां पर जो कर्ता होगा वो होगा तृतीय विभक्ति का, यानी ऐसा। वहां पर जो कर्म होगा वो कर्म होगा, होगा ही नहीं, है ना। और क्रियाएं जो होती है वो क्रियाएं वहां पर होती है आत्मनेपद की, ठीक है। अभी तक हमको सब समझ में आ गया कि यहाँ पर कर्ता सर ने प्रथमा बोली तो प्रथमा हम पहचान के राम है रामो रामा, है ना। यहाँ कर्म द्वितीय में बोला तो द्वितीय भी हम पहचान के रामम रामो रामान। तृतीया विभक्ति बोली सर ने तो वो भी हम पहचान के कि भी राम के तृतीया रामेण रामाभ्याम राम ही होती है, है ना। यहाँ पर जो चीज़ समझ में नहीं आई वो आई है यहाँ परस्मै पद और आत्मनेपद। आई समझ में नहीं? देखो हम लोग हिंदी में भी पढ़ते हैं, हिंदी में क्रिया दो प्रकार की पढ़ी होगी, कौन कौन सी? सकर्मक और अकर्मक। उसी प्रकार संस्कृत में भी क्रियाएं होती है। संस्कृत में एक तो परस्मै पद की क्रियाएं होती है और एक आत्मनेपद की क्रियाएं होती है। ये क्रियाएं कैसे होती है देखो, इसको मिटा देता हूं मैं। जैसे परस्मै पद है ना, और यहां मैं लिख देता हूं आत्मनेपद, ठीक है। कोई धातु है मेरे पास पठ, मेरे से किसी ने कहा कि पठ धातु के आप हमको बताइए कि इसके परस्मै पद में इसकी क्रियाएं कैसे होगी, तो मैं बता दूंगा सर इसकी क्रियाएं होगी पठती, पठतः और पठंती। फिर उसने कहा कि अच्छा ठीक है, आप ये बताओ कि भाई यही पठ धातु अगर आत्मनेपद में होती तो इसकी क्रियाएं कैसी होती, तो भी बता दूंगा। तो भैया इसकी क्रियाएं होती ये इस तरह से चलते, पठयते, पठयेते और पठयन्ते। समझे बात? जैसे मेरे को कहा कि अच्छा हस धातु बताओ परस्मै पद में कैसे चलेंगे, तो मैं बता दूंगा हसती, हस्तः और हसंती। और उसने कहा अच्छा आत्मनेपद में बताओ, हसियते, हसियेते, हसियन्ते। समझे फर्क कि है ना परस्मै पद और आत्मनेपद में। मैंने कुछ मैंने एक सेंटेंस बोला, मैंने कहा रामः लेखम लिखियते, यहां पर क्रिया परस्मै पद की है क्या आत्मनेपद की है?
रामः लेखम लिख्यते, आत्मनेपद किया। और मैंने कहा कृष्णः विद्यालयम गच्छति, परस्मै। समझ में आ गई फर्क, है ना, कि भैया जहां पर ती तह और अंति, पठती पठता पठन, इस तरह की क्रियाएं होती है, वो क्रियाएं परस्मैपद की कहलाती है। और जिन क्रियाओं के लास्ट में यते, येते और यंते लगा हुआ होता है वो क्रियाएं आत्मनेपद की कहलाती है। ठीक है, फिर देखो अब मान लो कोई सेंटेंस दे रखा है मेरे को, यही बता रहा हूं ना। देखो कृष्णः भोजनम खादति, कृष्णः भोजनम खादति। अब मेरे को मान लो ये सेंटेंस दे रखा है, अब मेरे से कहा कि भैया वाच्य परिवर्तन कर दो। ठीक है, वाच्य परिवर्तन करने सबसे पहले सेंटेंस को मिलाना है कि वो है कौन से वाच्य का। कृष्णा भोजनम खादति। चलो अब मिलाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको सबका नियम पढ़ा पढ़ना पड़ेगा, ये कर्तरी, ये कर्म का और ये भाववाच्य का। चलो सबसे पहले हम लोग पता करेंगे कि है कौन से वाच्य का। तो हम लोग ये देख लें कि कहीं ये सेंटेंस कर्तरीवाच्य का तो नहीं है। कर्तरीवाच्य का नियम क्या है, कर्ता प्रथमा विभक्ति में होता है। क्या यहाँ पर कर्ता प्रथमा में है? राम की प्रथमा देखो ये रही, क्या प्रथमा विभक्ति में है कर्ता? आपने कहा यस सर, राम जिस प्रकार होता है उसी प्रकार कृष्ण बना हुआ है, प्रथमा में है। चलो फिर ये कहते हैं कि कर्म जो होता है वो द्वितीय विभक्ति में होना चाहिए। राम की द्वितीय रामम, रामो रामान। तो आप कर्म देखो, क्या कर्म द्वितीय में है? है, क्योंकि ऊपर डॉट लगा हुआ है, है ना। और रामम को चाहूं मैं इस डॉट को हटा के मैं भी लिख सकता हूं, वो पढ़ा तो भोजनम ही जाएगा, इसका मतलब वो भी द्वितीय में है, है ना। फिर ये कहते हैं कि भाई क्रिया जो होती है वो परस्मैपद की होनी चाहिए थी, क्या यहाँ क्रिया परस्मैपद की है? आपने कहा यस सर, टी आ रहा है इसलिए है ये, है ना। तो इसका मतलब मेरे को ये फाइनली पता पड़ गया है कि यहाँ पर जो सेंटेंस दे रखा है वो कर्तृवाच्य का है। और अभी मैंने बताया था, स्टार्ट किया था जब, कि जब सेंटेंस कर्तृवाच्य का होगा तो चेंज हो जाएगा कर्म में, और कर्म में होगा तो चेंज हो जाएगा कर्तरी में। ठीक है, अब हमने ये देखा कि सेंटेंस कर्तृवाच्य का है और आप इसको चेंज कर दो कर्मवाच्य में। ठीक है, कर्मवाच्य में चेंज करने के लिए अब मेरे को कर्मवाच्य का नियम लगाना पड़ेगा। कर्मवाच्य का नियम कहता है कि भैया कर्ता जो होता है वो तृतीया विभक्ति में होता है। राम की तृतीया क्या थी? रामेण थी, तो कृष्ण की क्या होगी? कृष्णेन होगी। तो ये कर्ता गया तृतीया में। अच्छा, इन्होंने कहा था कि कर्म कैसा होता है? प्रथमा में होता है, तो राम की प्रथमा ये रही, तो भोजन की प्रथमा क्या होगी? भोजन।
और क्रिया इन्होंने कही कैसी? आत्मनेपद की। तो ये परस्मैपद की जो थी पठती चेंज हो जाता पठियते, है ना। हस्ती होता तो चेंज हो जाता हसियते, तो खादती किसमें चेंज हो जाएगा? खादियते। ये हुआ वाच्य परिवर्तन। समझे बात मेरी, है ना। ये तो हुआ है सिर्फ पहला स्टेप। अब देखो इसमें एक खास चीज भी होती है बेटा। <coughs> इसमें ये होती है जैसे ये कर्तृवाच्य, ये कर्मवाच्य और ये भाववाच्य है ना। कर्तृवाच्य में क्या होता है, कर्तृवाच्य के सेंटेंस जो होते हैं उनके अंदर कर्ता जो होता है वो प्रधान होता है। प्रधान यानी मुख्य, है ना। इसलिए क्रियाएं जो होती है वो कर्ता के अकॉर्डिंग चलती है, कर्ता के अनुसार चलती है। उसी प्रकार कर्मवाच्य में होता है, कर्मवाच्य में प्रधान जो होता है मुख्य, वो कर्म होता है, इसलिए क्रियाएं जो होती है वो कर्म के अकॉर्डिंग चलती है। कोई सेंटेंस लिखा मैंने, देवदत्तेन लेखः लिख्यते, बताओ कौन से वाच्य का सेंटेंस है? <coughs> कर्मवाच्य का। कर्मवाच्य का है, किसमें चेंज करेंगे, है ना। अभी बताया था अभी कर्तरी का सेंटेंस कर्म में, कर्म का कर्तरी में। हम लोगों ने इससे पहले वाला सेंटेंस जो देखा वो कर्तरीवाच्य में था, इसलिए हमने उसको चेंज कर्मवाच्य में कर दिया। अब ये सेंटेंस कर्म का है तो इसको चेंज कर दूंगा कर्तरीवाच्य, ठीक है। कर्तरीवाच्य में चेंज करने के लिए कर्मवाच्य का ये फाइनल हो गया। अब मेरे को कर्तरीवाच्य में चेंज करना तो मैं कर्तरीवाच्य का नियम लगाऊंगा। कर्तरीवाच्य का नियम कहता है कि भैया कर्ता जो होता है वो प्रथमा विभक्ति में होना चाहिए। तो क्या करूं, राम की प्रथमा क्या होती है? रामा, रामो रामा। तो देवदत्त की, देवदत्तेन की क्या होगी प्रथमा? हाँ, देवदत्त, ठीक है। कर्म कैसा होना चाहिए था द्वितीया में? राम की द्वितीया क्या होती है? रामम। तो लेख की और क्रियाएं जो होती है वो कैसी होनी चाहिए थी? परस्मै पद की। तो क्या होगा? लिखियति नहीं, लिखती। ये हो गया चेंज। समझे बात मेरी? हम्म, ये तो सिंपल सेंटेंस थे। अब बताओ, बताओ कौन से वाच्य का सेंटेंस है और कैसे इसको चेंज कर दूं? कर्तृवाच्य का चेंज किसमें करूं?
कर्म
कर्म में करो तो फिर
मनुष्य फलानि
हाँ हाँ
खाद्यते।
खा दिए थे। ये कौन से वाच्य का सेंटेंस था? कर्तृवाच्य का। चेंज किसमें किया?
कर्म
कर्मवाच्य में। तो कर्मवाच्य का नियम लगाऊंगा। कर्मवाच्य का नियम कहता है कि भैया कर्ता तृतीया में चाहिए, तो मनुष्य की तृतीया,
मनुष्य
हाँ हो गया मनुष्येण। ठीक है, कर्म कैसा चाहिए? सॉरी हाँ, कर्तृवाच्य, कर्तृ कर्मवाच्य के सेंटेंस में कर्म कैसा होना चाहिए? प्रथमा का। तो प्रथमा क्या होगी?
फलानि
फलानी होगी। गुड। क्यों होगी?
क्योंकि ना नपुंसकलिंग में ना
वेरी गुड, क्योंकि नपुंसकलिंग शब्द है फलानी, पुस्तक, सारे इनकी प्रथमा विभक्ति होती है फलम, फले और फलानी। द्वितीय विभक्ति फलम, फले, फलानी, और तृतीया से लेकर सप्तमी विभक्ति तक ये सेम राम की जैसे ही चलते हैं। ठीक है, अब यहां पर हम लोगों ने चेंज, हमको चेंज करना, फलानी नपुंसक लेंगे इसलिए वैसा का वैसा आ जाएगा। अब मेरे को क्रिया चाहिए आत्मनेपद की। ठीक है, तो आत्मनेपद की क्रिया के लिए क्या करूं मैं, क्या लगाऊं?
खाद्यते।
खाद्यते। देखो ये सेंटेंस कौन से वाच्य का था? कर्तरी का, और आपने इसको चेंज किसमें किया? कर्मवाच्य में। अब मैं यहां पर अगर लिख दूं खाद्यते तो मेरा थोड़ा सा गड़बड़ाया हुआ है, ये रॉन्ग है थोड़ा। क्यों है पता है? इसलिए रॉन्ग है क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था कर्तृवाच्य का ये सेंटेंस है, यहाँ पर जो क्रिया होगी वो कर्ता के अनुसार चलेगी, और ये सेंटेंस कर्मवाच्य का है, इसलिए कर्म जो होगा, सॉरी क्रिया जो होगी वो कर्म के अकॉर्डिंग चलेगी। और हम लोगों ने यहाँ पर कर्म देखा तो कर्म जो था वो बहुवचन का था, इसलिए आपकी क्रियाएं भी बहुवचन की होनी चाहिए। तो यहाँ ये बन जाएगा खाद्यन्ते। आई बात समझ में? पक्की बात है, बता दो ना इसको, ये तो अब हम कर लेंगे, है ना। आ गई बात समझ में। अब क्या होता है कि जैसे मान लो दे दिया यहाँ पर कोई शब्द दे रखे हैं, है ना, जैसे आपके सामने राम था तो आप लोगों ने उसको तृतीया विभक्ति में लिया है फटाफट रामायण, क्योंकि हमको राम शब्द याद है थोड़ा बहुत। कृष्ण था तो कृष्ण को हम लोग तृतीया में लिया कृष्णेन। देवदत्तेन था तो फटाफट हमने देखा कि सर ये तो तृतीया है, इसको आप प्रथमा में लिया है, देवदत्त है। लेकिन अब यहाँ पर ध्यान रखना है, यहाँ पर अब किसी का राम कृष्ण देवदत्त किसी का नाम नहीं आया, ये अब हो गए सर्वनाम शब्द, है ना। तो इनको भी आपको तृतीया में चेंज करना पड़ेगा, है ना। मैं मेरे पास कुछ लिखा दूंगा मैं कि किस शब्द को सह है, सह की तृतीया क्या होती है, है ना, तऊ की तृतीया, ये सारी लिखी हुई है वैसे, और मैं बताता जाऊंगा आप लोगों को। आपको इस तरह जैसे अब यहाँ पर है भाई, हर आदमी कंफ्यूज हो जाएगा यार कृष्ण था तो कृष्ण ने फटाफट बना दिया हम लोगों ने, लेकिन अब सह तऊ ते ये आ जाए तो इनकी भी आप लोगों को तृतीया विभक्ति लिखनी है। जैसे सह होता है ना, सह, सह की तृतीया होती है तेन, सॉरी तेन होती है। जैसे एक सेंटेंस होता है अहम, अहम की तृतीया होती है मया, है ना। जैसे वयम होता है, वयम की तृतीया होती है अस्मा भी। जैसे त्वम होता है, त्वम की तृतीया होती है त्वया, ऐसे सबकी तृतीया विभक्ति भी होती है। सह पुस्तकम पठति, सबसे पहले ये तो होता है प्रथमा विभक्ति, सह अहम ये सब प्रथमा है, और ये है इनकी तृतीयाएं, है ना। अब देखो सह पुस्तकम पठति, सह शब्द जो है वो प्रथमा विभक्ति है, है ना। तो आप लोगों को इसको चेंज करना है तृतीया में, सह की तृतीया होती है तेन, ठीक है। पुस्तकम, पुस्तकम ही रहेगा क्योंकि नपुंसकलिंग शब्द है।
क्रिया, हम्म, तो परस्मैपद की है तो आत्मनेपद की होगी, तो आत्मनेपद की होगी और कर्म के अकॉर्डिंग होगी। कर्म तो एक वचन का ही है तो क्रिया भी एक वचन की लगेगी, पठ्यते। ठीक है, इसमें एक चीज और ध्यान रखना है भाई, हम लोग अच्छी तरह जानते हैं कि जैसा कर्ता होता है हमारा, हमारी क्रिया भी वैसी होती है, है ना। देखो जैसे हम लोग लिखते हैं सह तौ ते त्वम युवाम यूयम अहम आवाम और वयम, है ना। ये सब सर्वनाम है लेकिन है कर्ता, है ना। जैसे वह, वह, वे दोनों, वे सब, तुम, तुम दोनों, तुम सब, मैं, हम दोनों, हम सब। उसी प्रकार की क्रियाएं, जैसे तीन लाइनें चलती है ना, प्रथम, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और बहु, उत्तम पुरुष, उसी प्रकार क्रियाएं भी चलती है। पठती, पठतः, पठन्ति, पठसि, पठतः और पठत, पठामि, पठावः और पठामः, है ना। अब बस इतना ध्यान रखना है कि भैया जैसा करता होता है क्रिया हमेशा वैसी होती है। आप लोग सभी जानते हैं, हम लोगों ने छोटी क्लास में पढ़ा ही था, सह तौ ते, ये जो फर्स्ट लाइन होती है ये कहलाती है प्रथम पुरुष, है ना। दूसरी लाइन मध्यम पुरुष और तीसरी लाइन उत्तम पुरुष। उसी प्रकार उस क्रियाओं में भी ऐसा ही होता है। पठती पठता पठंती, ये जो फर्स्ट लाइन है ये प्रथम पुरुष, पठसी पठता पठत ये मध्यम पुरुष, और पठामी पठावह पठामः ये उत्तम पुरुष। ठीक है, चलो मैं।